पिछले हफ्ते रिकॉर्ड हाई से मुनाफा वसूली के बाद कॉटन में एक बार फिर से शानदार तेजी देखने को मिली है। पूरी दुनिया में कॉटन के उत्पादन में गिरावट देखी जा रही है। अमेरिका में भी कॉटन का उत्पादन कम रह सक कम रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। आपको बता दें कि अमेरिका में इस बार कॉटन का उत्पादन लगभग तीन फीसदी तक कम रह सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। और अमेरिका के साथ साथ भारत के कॉटन के उत्पादन में भी कमी देखने को मिल सकती है, ऐसा अनुमान लगाया गया है जानकारों के द्वारा। वहीं वर्ल्ड कॉटन कंजप्शन ग्रोथ में दो दशमलव नौ फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। कोरोना के बाद डिमांड बढ़ने से कॉटन की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है और स्पिनिंग मिलों से कॉटन की डिमांड मजबूत आ रही है। भारत से कॉटन के निर्यात में भी काफ़ी तेजी देखने को मिली है। दरअसल भारत में कॉटन की फसल पिंक बॉलवॉर्म नामक बीमारी से खराब हुई और रही सही कसर इसके बाद भारी बारिश ने पूरी कर दी, जिससे किसानों को काफ़ी नुकसान भी हुआ और इसके स्टॉक में भी कमी आई है। हाजिर में कॉटन की कीमतों में अच्छी बढ़त देखने को मिली है। वहीं कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने भी अपने कॉटन के उत्पादन का अनुमान घटाकर इस बार तीन सौ तिरपन लाख गांठ का कर दिया है। पूरे वैश्विक स्तर पर कॉटन का उत्पादन कम ही रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। बाजार के जानकारों के मुताबिक कॉटन के फंडामेंटल्स काफ़ी मजबूत नजर आ रहे हैं। वहीं बाजार के जानकार मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा के मुताबिक कॉटन की कीमतों में तेजी का ही रुख है। एम सी एक्स कॉटन का अक्टूबर वायदा इकतीस हज़ार के ऊपर कारोबार कर रहा है और नवंबर वायदा तीस हज़ार चार सौ पचास के करीब। कॉटन की कीमतों में अच्छी तेजी के लिए कीमतों का इकतीस हज़ार एक सौ के ऊपर निकलना जरूरी है। अगर कॉटन की कीमतें इकतीस हज़ार एक सौ के ऊपर नहीं टिक पाती हैं तो उनतीस हज़ार आठ सौ से इकतीस हज़ार एक सौ के एक सीमित दायरे में कारोबार देखने को मिल सकता है और कीमतों में इससे पहले कुछ एक हल्की नरमी भी आ सकती है। लेकिन कॉटन की कीमतें अगर इकतीस हज़ार एक सौ के ऊपर निकलती है तो इसमें इमीडिएटली तौर पर और तेजी देखने को मिलेगी। अमित सजय के मुताबिक कॉटन की कीमतों में अच्छी तेजी के लिए कीमतों का एम सी एक्स वायदा पर इकतीस हज़ार एक सौ के ऊपर निकलना काफ़ी ज़रूरी है। अगर कीमतें इकतीस हज़ार एक सौ के ऊपर निकल जाती हैं तो कॉटन में इकतीस हज़ार आठ सौ से लेकर बत्तीस हज़ार चार सौ तक के स्तर देखने को मिल सकते हैं। Bureau report, Market Times T V.